हेलो फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में स्वागत करता हूं गाइस Jharkhand current affairs के क्लास में। गाइस जैसा कि आप लोगों को JSSC CGL में गाइस Jharkhand current affairs से भी सवाल पूछे जाएंगे, तो इस सेशन में गाइस हम लोग Jharkhand current affairs से जो भी सवाल बनेंगे गाइस उनका प्रैक्टिस करने वाले हैं। ठीक है, एक एक करके हम लोग प्रैक्टिस करेंगे गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि JSSC CGL में यहाँ पर ही आप लोग को Current affairs से सवाल मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से पूछा जाएगा क्योंकि कंपटीशन हार्ड है। बात करें अगर बुक की तो गाइस बुक सभी पढ़ते हैं, लेकिन Current affairs एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपको डेली डेली पढ़ना पड़ता है और यहाँ से कंपटीशन को हार्ड करने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है गाइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये क्लास गाइस। पहला सवाल है आप लोग के बीच में गाइस, हाल ही में कौन झारखंड लोक सेवा आयोग यानी कि JPSC की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है गाइस, इसका आंसर आप लोग को पता होना चाहिए, कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा गाइस, मिला लीजिएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा। डॉक्टर मैरी नीलिमा केरकेट्टा को झारखंड लोक सेवा आयोग यानी कि JPSC की पहली महिला अध्यक्ष बनाया गया है। दूसरा सवाल है गाइस आप लोग को बीच में, देश भर से चयनित कुल ग्यारह सौ उनतीस लड़कियों में झारखंड की कितनी लड़कियां हैं जिन्हें Savitribai Jyotirao Phule single girl child fellowship 2022-23 दिया जाएगा? इनका सही आंसर कमेंट कीजिए गाइस। दूसरा का जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा दोस्तों, मिला लीजिएगा। टोटल आठ लड़कियां हैं झारखंड की जिनको Savitri Bai Jyotirao Phule single girl child fellowship 2022-23 दिया जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है गाइस आप लोग के बीच में, झारखंड के पूर्व राज्यपाल सैयद सिब्ते रजी का निधन हो गया, उनका कार्यकाल था गाइस। सैयद सिब्ते रजी जो हमारे झारखंड के राज्यपाल थे, उनका कार्यकाल बताना है गाइस, कौन सा सही है चार ऑप्शन में से। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है गाइस, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर कमेंट कीजिए, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, 2004 से 2009 के बीच में ये हमारे झारखंड राज्य के राज्यपाल थे सैयद सिब्ते रजी। चौथा सवाल है गाइस आप लोगों के बीच में, झारखंड के कोडरमा संसदीय क्षेत्र से किस सांसद को केंद्रीय मंत्री चुना गया है? क्वेश्चन नंबर फोर जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the सही आंसर हो जाएगा, आशापूर्णा देवी को, याद रखिएगा कोडरमा की संसदीय क्षेत्र से ये सांसद चुनी गई है। क्वेश्चन नंबर फाइव है गाइस, पैंतालीस सौ मीट्रिक टन रागी का उत्पादन करते हुए किस जिले ने रागी उत्पादन में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? क्वेश्चन नंबर फाइव जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा। झारखंड का गुमला जिला जो है 45 मीट्रिक टन रा, रागी का उत्पादन कर फर्स्ट स्थान प्राप्त किया है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है गाइस, झारखंड स्थित किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने भूजल से आर्सेनिक को हराने के लिए अवशोषक विकसित किया है? भूजल यानी कि जो भूमिगत जल है उसमें आर्सेनिक की तत्व पाया जाता है गाइस, जिसे हराने के लिए एक अवशोषक विकसित किया गया है। वो बताना है कि कौन सा संस्थान है। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number question number six का जो सही जवाब होगा option number B is the correct answer हो जाएगा, आईएसएम धनबाद, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है गाइस, झारखंड प्रदूषण नियंत्रक नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष ए के रस्तोगी ने प्रदेश में कब से थर्मोकोल एवं प्लास्टिक से निर्मित सामान पर प्रतिबंध लगाया है? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए क्वेश्चन नंबर सेवन का। जी गाइस इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा एक जुलाई 2022 से। चलिए next question, question number eight है, इंजीनियरिंग की पढ़ाई हिंदी में कराने वाला देश का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा है गाइस? क्वेश्चन नंबर एट जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा एट का एनआईटी जमशेदपुर। चलिए next question, question number nine है गाइस, हाल ही में रोपवे हादसे को लेकर त्रिकुट पर्वत चर्चा में रहा, यह किस जिले में अवस्थित है गाइस? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन का। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा देवघर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है गाइस आप लोग के बीच में, शौर्य चक्र से सम्मानित शहीद कुलदीप उरांव का संबंध झारखंड के किस जिले से है गाइस बताइए। क्वेश्चन नंबर टेन जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा साहिबगंज से। चलिए next question, question number eleven, Jharkhand का पहला विश्वविद्यालय जिसने साइबर सिक्योरिटी का कोर्स शुरू किया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer होगा रांची यूनिवर्सिटी यानी कि R U. Question number twelve guys, केंद्र सरकार ने किस जिला में संस्था संथाल परगना का पहला सीएनजी स्टेशन खोला प्रदूषण मुक्त वातावरण के मांग को देखते हुए? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर कमेंट कीजिए गाइस। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि देवघर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है झारखंड में किस स्थान पर पहला कन्वेंशन सेंटर बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer होगा दोस्तों, दुमका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 है, मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री सारथी योजना को कारगर बनाने के लिए निम्न में से किसका गठन किया गया है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है गाइस, सारथी योजना। क्वेश्चन नंबर 14, जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा, विरसा। विरसा को बनाया गया है सारथी योजना को सफल बनाने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 है आप लोग के बीच में, नौवीं राष्ट्रीय रेस वॉक चैंपियनशिप झारखंड के किस शहर में संपन्न हुई? आज का लास्ट सवाल है गाइस, क्वेश्चन नंबर 15, सही आंसर कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर 15, जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer होगा, रांची जिला। ठीक है, तो ये गाइस आज के हमारे टॉप 15 क्वेश्चन में करंट है जो झारखंड से रिलेटेड है। ये सवाल आप लोग को क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम के सेंटर में गाइस, तो याद रखिएगा Current affairs से सवाल आप लोग को पूछे जाएंगे JSSC CGL में। तो आज के सेशन में इतना ही। सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से फीडबैक जरूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।